Hello and Welcome to Civil Engineering Quick Solution आज हम बात करेंगे columns की इसके अंदर हम देखेंगे column होता क्या है और जो long column and short column जो होते हैं उनके बीच में क्या differences होते हैं तो बात करते हैं पहले column की column जैसे आपको पता होगा column एक vertical member होता है जो की compressive load लेता है यानि कि जब column के पर कोई load आएगा तो वो उसको actually transmit करेगा foundation के पर अब actual का मतलब होता है कि वो अपने longitudinal axis के according उस load को foundation पर transmit करता है तो अगर आपके पास कभी question आए कि column एक compressive member है या tensile member है तो आपको यह याद रखना है column एक compressive member है तो आप बात करते हैं long column and short column के differences की तो सबसे पहली बात जब आप long column and short column को देखोगे तो जिसकी length जादा होगी column की वो जर्नली long column होगा ऐसा कोई hard and fast rule नहीं है इसके बारे मैं आपको आग़े बताऊंगा जो technical जो points हैं लेकिन जब आप एक column को देखोगे जिसकी length जादा होगी तो जर्नली वो long column होगा और जैसे कि आपको पता है कि जो long column होगा उसका जो failure होगा जब उसके पर load आएगा जब वो fail होगा तो वो buckling failure होगा उसका यानि कि वो मुड जाएगा जैसे कि आप फोटो में देख रहे हो ऐसे ही जो short column होगा उसका जो failure होगा वो crushing में होगा यानि कि वो तूट जाएगा बीच में से यानि कि उसका जो concrete है पुरी तरह से तूट जाए crush हो जाएगा तो ऐसे करके दोनों का failure होगा तो next difference की बात करते हैं तो जो short column होगा वो load जादा ले लेगा और जो long column होगा वो load कम लेगा यानि कि जो load carrying capacity है जो short column है उसकी जादा होगी और जो long column है उसकी कम होगी तो next जो सबसे main difference है जिसके कारण आप पता कर पाओगे कि ये long column है short column है वो तैय ratio of al effective divided by जो उसकी least lateral dimension होगी तो al effective अलग अलग column के लिए अलग अलग होगा यानि कि अगर both hand हिंज होंगे तो अलग होगा अगर both hand fixed होगे तो अलग होगी al effective हम बोलते हैं effective length को तो effective length fixed के लिए अलग होती है, hinge के लिए अलग होती है तो जैसा आप column यूज़ कर रहे हो उसके according आप जो effective length है वो ले लोगे और divide करोगे उसको जो उसकी least lateral dimension है least lateral dimension क्या होगी जो उसका cross section होगा cross section में उसकी width में 2 dimension होगी तो जो दोनों में से सबसे कम होगी उसको बोलेंगे हम least lateral dimension उनके ratio का अगर उनका ratio 12 से जादा है तो वो होगा long column अगर वो 12 से कम है ratio तो वो होगा short column यानि कि एलिफ एक्टिव आए least lateral dimension अगर 12 से जादा है तो long column होगा और अगर 12 से कम है तो short column होगा next difference है radius of gyration का जो long column में radius of gyration कम होगी और जो short column में radius of gyration जादा होगी तो radius of gyration जैसे आपको पता है R से हम इसको denote करते हैं और यह होती है under root of I, I बोलते हैं moment of inertia का और divided by A A होगा cross section area of column तो I by A का root करेंगे तो हमारे पास R आ जाएगे next है हमारे पास slenderness ratio तो slenderness ratio जैसे आपको पता है कि L effective divided by K यानि कि radius of gyration तो effective length को अगर हम radius of gyration से divide कर देंगे तो हमारे पास क्या जेगी slenderness ratio तो यह इसमें मैंने देखा है कि students को काफी confusion रहती है किसी को लगता है कि वो 32 से कम वाली होगी किसी को लगता है 41 कहीं पे 32 देखा होता है कहीं पे 41 देखा होता है अगर आप strength of material में देखोगे तो slenderness ratio जो columns की अलग होगी और RCC में अलग होती है तो जो slenderness ratio strength of material में होती है वहाँ पे हमारे पास 3 column होती है सबसे पहले short column अगर आपकी slenderness ratio 32 से कम होगी तो आपका column होगा short column अगर 32 से 120 के बीच में होगी तो intermediate column और अगर 120 से जादा होगी slenderness ratio तो वह होगा आपका long column तो ऐसे ही बात करते हैं RCC में RCC में क्या होता है कि अगर आपकी slenderness ratio 41 से जादा होगी 41 से जादा होगी तो आपका long column अगर आपकी slenderness ratio 41 या equal to 41 या फिर 41 से कम होगी तो आपका जो column होगा होंगी हमारी crushing stresses तो यह सब difference थे long column and short column के तो I hope इसमें आपको सब समझ आया होगा अगर इसमें आपको कुछ ना समझ आया तो आप मुझे पूछ सकते हैं अगर आप चाते हो कि मैं slenderness ratio और जो radius of gyration इसका detail में वीडियो बनाऊं तो आप मुझे comment section में जरूर बताएं thanks for watching